मंच पर आए, इस सेशन को आगे बढ़ाएंगी। साथ ही संजय हमारे सहयोगी, निकिता, आप सबसे पहले दोनों महिला पुलिस ऑफिसर्स का बुके देकर सम्मान करें और जोरदार तालियां एक बार अपनी ऑडियंस से मैं आग्रह करना चाहूंगा दोनों महिला पुलिसकर्मियों के लिए, पुलिस अधिकारियों के लिए, चूंकि आज इस सेशन में हम ये समझेंगे कि पुलिस व्यवस्था क्या कहती है आगरा के अंदर। चूंकि महिला पुलिस ऑफिसर हैं तो इसलिए और भी ज्यादा ये सेशन महत्वपूर्ण हो जाता है और ये सत्र जो है वो बेहद खास होने जा रहा है। Nikita, over to you.
Thank you so much Parag. Poonam ji और सुकन्या जी का मंच पर, इंडिया न्यूज़ के इनफैक्ट मंच पर बहुत बहुत स्वागत है। आ, हम लोगों ने इस मंच पर बहुत सारी चीज़ों की बातचीत की, लॉ एंड ऑर्डर, महिला सुरक्षा, जिस तरीके से अभी पराग ने भी बताया था कि we covered almost every sector. लेकिन अब क्योंकि कानून और व्यवस्था किस तरीके से दुरुस्त करनी है उसको लेकर के आ, पहला सवाल आ, पूनम जी आपसे है कि पीआरवी की अगर मैं बात करूं, बहुत सारे लोगों को पीआरवी का मतलब नहीं पता है, वंचित हैं, तो व्हाट एक्चुअली पीआरवी इज और ये कैसे काम करता है, इसको थोड़ा सा प्लीज समझाएं।
देखिए, पीआरवी और कुछ नहीं, पुलिस रिस्पांस व्हीकल है, जिसे 112 के नाम नाम से जाना जाता है। 112 में यदि हम आगरा की बात करें तो हमारे पास 135 व्हीकल्स का काफिला है, जिसमें 87 व्हीकल्स हमारे फोर व्हीलर्स हैं और 48 हमारे टू व्हीलर्स हैं। ये काम करता है सूचना के आधार पर, जो कि सेंट्रलाइज्ड कमांड से दी जाती है। लखनऊ और गाज़ियाबाद, नोएडा में सब सेक्टर कमांड है, वहाँ से सूचना दी जाती है। सूचना प्राप्त होती है, जो व्हीकल्स चलते हैं इन पर एमडीटी नाम का एक कंप्यूटराइज्ड डिवाइस होता है, जिसे मोबाइल डाटा टर्मिनल कहते हैं। उसके पास सूचना आती है। सूचना आने के बाद वो व्हीकल जो है वो अपना वहाँ के लिए मूव करता है। सूचना के अंदर इवेंट क्रिएट होता है, जिसमें उसका स्थान, घटना का समय, स्थान और उनका रूट लिखा होता है। वहाँ पहुंचकर व्हीकल द्वारा उस पर अपना जो है एक्शन लिया जाता है, जो तीन तरीका होता है, जो कि हमारा एक्नॉलेज होता है, उसके बाद वो एन रूट होता है और उसके बाद अराइवल का स्टेटस अपडेट किया जाता है। इस प्रकार से ये काम करता है। फिर एक्शन टेकन रिपोर्ट को अपडेट करने के बाद इवेंट क्लोज कर दिया जाता है। इसकी मॉनिटरिंग जो है वो मुख्यालय से की जाती है, लखनऊ स्तर से की जाती है। और जो हमारे मुख्यालय में होते हैं वो संप्रेषण अधिकारी होते हैं, जो हमारी कॉल लेते हैं वो संवाद अधिकारी होते हैं। वहाँ पे महिलाएं होती हैं जो कि पुलिस पर्सनल्स नहीं होती हैं और वो दक्ष प्रोफेशनल्स होते हैं।
और उसके बाद हमारे संप्रेषण अधिकारी को दी जाती है। यहाँ मैं एक बात आपको और बताना चाहूँगी कि एक इंटीग्रेटेड रूप से हमारा जो 112 है वो अभी काम करता है। मतलब कोई भी सूचना, चाहे वो फायर से रिलेटेड हो, हॉस्पिटल से रिलेटेड हो या अन्य किसी भी इवेंट से रिलेटेड हो, वो 112 पर दी जा सकती है और उस सब इवेंट पे संबंधित विभाग से समन्वय स्थापित करके आपको तुरंत सहायता प्रोवाइड की जाएगी। रेस्पॉन्स टाइम की बात करें तो आगरा का रेस्पॉन्स टाइम सितंबर में 8.11 सेकंड रहा, जो बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स टाइम माना जाता है। तो इस प्रकार से पीआरवी या हमारा 112 काम करता है।
बिल्कुल। तो सुकन्या जी, एक सवाल आपसे, इस समय डिजिटल अरेस्ट का काफ़ी मामले सामने आ रहे हैं और कहीं ना कहीं महिला उसकी शिकार है, तो पहले तो डिजिटल अरेस्ट है क्या, और दूसरा महिला को कैसे उनसे बचाया जा सकता है और कैसे इस पर कमी लाई जा, लाई जा सकती है?
धन्यवाद संजय जी। डिजिटल अरेस्ट मैं एक्सप्लेन करूँ तो डिजिटल अरेस्ट जैसी कोई अरेस्ट नहीं होती।
जी।
हमारे भारतीय कानून में डिजिटल अरेस्ट जैसी कोई अरेस्ट मेंशन नहीं है। ये एक तरीका है साइबर फ्रॉडस्टर्स का आपको अपने झांसे में लेने का। जनरली वो कैसे इसको ऑपरेट करते हैं, वो आपको वीडियो कॉल के माध्यम से या व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से कॉल करेंगे और उसके बाद आपको इंगेज रखेंगे कॉन्वर्सेशन में। तो डिजिटल अरेस्ट में सामने वो क्या बनकर आपको कॉल करते हैं, वो किसी ऐसे अधिकारी के रूप में आपसे कॉल करेंगे जिससे कि आप डरें, जैसे पुलिस अधिकारी या किसी हायर पोस्ट पे ऐसा बैठा हुआ अधिकारी जिसे लोग, जिसकी अथॉरिटी को लोग रिस्पेक्ट करते हैं या डरते हैं। तो कोई भी अगर ऐसा फ्रॉडस्टर आपको कॉल कर रहा है और आपसे वो कन्वर्सेशन कंटिन्यू रख रहा है तो आप समझ जाएँ कि वो एक फेक कॉल है, क्योंकि कभी भी अथॉरिटी पे बैठा हुआ कोई भी ऑफिसर आपको व्हाट्सएप के माध्यम से वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल के माध्यम से कोई कॉल नहीं करेगा। जनरली ऐसे फ्रॉडस्टर्स क्या करते हैं कि अगर आपको डिजिटल अरेस्ट जैसी कोई कॉल आ रही है या फॉर एग्जांपल साइबर फ्रॉडस्टर आपको आपकी आईडी को या आपको अटैक करने का सोच रहे हैं, तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि कुछ बेसिक डेटा उन, उनका हमारे पास होता है। जैसे वो ये जानेंगे कि आपकी ईमेल आईडी क्या है, आपका फ़ोन नंबर क्या है, आपके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन कि आप किससे फ़ोन पे बात करते हैं, कोई आपकी महिला मित्र होगी जिससे आपकी फ़ोन पे बात होती होगी, उसके बारे में उन्हें जानकारी होगी, या आपकी कोई एलआईसी की पॉलिसी हो सकती है जिसके बारे में उन्हें जानकारी हो, या आपके परिवार में कितने सदस्य हैं, आप कहाँ पढ़ने जाते हैं, आप कहाँ रहते हैं, ये बेसिक डेटा वो आपके बारे में कलेक्ट करने के बाद फिर आपको टारगेट करते हैं। क्योंकि जब वो आपको बेसिक डेटा के बाद टारगेट करेंगे तो आपको वो कॉल रियल लगेगी। तो इसमें हमेशा ये चीज़ ध्यान रखने की होती है कि ऐसे किसी भी कॉल को हमें इंगेज नहीं करना है। इफ़ इन इफ़ इन केस वो आपसे कन्वर्सेशन कंटिन्यूड रखने के लिए भी कहते हैं तो आपको उनसे उनकी आइडेंटिटी पूछनी है कि आप कौन बोल रहे हैं। आप उनसे जब उनकी आइडेंटिटी करेंगे, आप उस कॉल को as a sceptical call consider करेंगे तो वो आपसे डरेंगे और वो कॉल काट देंगे।
आगरा की बात की जाए तो कहने की जिस प्रकार से तीन डिजिटल अरेस्ट के मामले सामने आए और तीनों में ही महिलाएं शिकार हुई, एक महिला की तो मौत भी हो गई हार्ट अटैक से, तो कैसे ये महिला को इस टारगेट कर रहे हैं? तो क्या प्लान आगरा पुलिस ने किया, आगरा कमिश्नरेट पुलिस ने किया है इसको लेकर?
कमिश्नरेट आगरा में तीन केसेस हुए थे डिजिटल अरेस्ट के, जिसमें तीनों में महिलाएं टारगेट की गई थी। Reason for targeting the women is they are actually vulnerable and they are soft targets. Women generally हम कंसिडर करते हैं वो इमोशनल होती हैं। अगर बच्चे से भी ज़्यादा लगाव माना जाए माँ बाप में तो mother is relatively more considerable towards the child. तो इसीलिए वो लोग जब कॉल करते हैं तो वो घर की महिला को ही करते हैं। दूसरी चीज़ अवेयरनेस की कमी। ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी महिलाओं को बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है कि साइबर क्राइम जैसे कोई क्राइम हो रहा है, mobile technology, internet, cyber world, उससे बहुत महिलाएं अवेयर नहीं हैं, तो इसीलिए वो लोग महिलाओं को टारगेट करते हैं।
Uh, क्योंकि पूनम जी अपर पुलिस उपायुक्त वन वन टू प्रोटोकॉल से हैं, अगर मैं वन वन टू की बात करूं पूनम जी आपसे, तो किस तरीके के अमूमन केसेस आते हैं और केसेस यानी कि ग्राफ्स में क्या कुछ कमी भी आई है और ख़ास तौर पर क्या डोमेस्टिक वायलेंस के केस आते हैं? और इसी कॉन्टिन्यूटी में एक सवाल कि क्या कुछ ऐसे केसेस भी होते हैं जो काउंसलिंग करके आपको लगता है ये सॉर्ट आउट हो सकते हैं?
देखिए, 112 में अगर हम डेली का डाटा देखें तो लगभग 700 से 800 इवेंट्स आते हैं और पिछले सितंबर का यदि मैं डाटा बताऊं तो 21,528 इवेंट्स हमारे क्रिएट हुए थे। और इनके अंदर जो इवेंट्स होते हैं वो सभी तरह के होते हैं, मतलब पारिवारिक विवाद भी होते हैं, कोई हीनियस क्राइम भी होता है, सभी तरह के जो हमारे कॉल्स होते हैं। और अभी एक, एक पॉजिटिव चीज़ ये है कि अभी हमें महिला सुरक्षा एस्कॉर्ट के रूप में भी 3-4 कॉल्स हमें पिछले कुछ दिनों में प्राप्त हुई हैं। यानी जो महिलाएं, जो हमारी नई शुरू हुआ है एक प्रोग्राम कि हम लोग महिलाओं को 10 से लेकर 6 के बीच में जो भी आपातकालीन स्थिति में कोई महिला फंस गई है तो उनको हम लोग एस्कॉर्ट सर्विसेज भी पी आर वी के थ्रू प्रोवाइड कराते हैं, तो वो भी हमको 4 कॉल्स प्राप्त हुई हैं। अच्छा, ये जो मैम आप बता रहे थे कि डोमेस्टिक वायलेंस, तो डोमेस्टिक वायलेंस के लिए आगरा कमिश्नरेट में बहुत अच्छा कार्य हुआ है। परिवार परामर्श केंद्र यहाँ का काफ़ी सशक्त है और कुछ हाल ही में जो है कमिश्नर सर के द्वारा इसका जो है नवीनीकरण किया गया। हमारे पास यदि हम 2024 का डाटा देखें तो तीन हज़ार छः सौ।
छत्तीस हमें परिवार परामर्श केंद्र में आ, हमें विवाद प्राप्त हुए थे और जिसमें 2455 का हमने सफलतापूर्वक निस्तारण किया है। अभी हाल ही में करवा चौथ से एक दिन पूर्व या उसकी पूर्व संध्या पर हम लोगों के द्वारा सफल दंपत्ति सम्मान समारोह भी आयोजित किया गया। हमारा परिवार परामर्श केंद्र इसमें फीडबैक भी लेता है और जो सफल दंपत्ति होती है उनको भी सम्मानित करता है। साथ ही फीडबैक लगे यदि कोई व्यक्ति है जहां दोबारा विवाद की स्थिति उत्पन्न होती है तो हम दोबारा काउंसलिंग उसको प्रोवाइड कराते हैं। जी।
सुकन्या जी से भी मेरा एक सवाल है मैम, क्योंकि you are ACP women crime, तो ऐसे लोगों के बीच में रहना uh, कितना चैलेंजिंग होता है, क्योंकि अब क्योंकि सरकार ने भी ये सुनिश्चित कर दिया है कि हर जगह पर फीमेल्स की तैनाती भी रहेगी, क्योंकि जब एक महिला अपनी प्रॉब्लम महिला के साथ साझा करती है तो कहीं ना कहीं वो ज़्यादा कंफर्टेबल रहती है। और जाहिर है कुछ ऐसे केसेस भी आते होंगे जहाँ पर जो एक निर्धारित एज है उससे छोटी चीज़ें होती होंगी, छोटे बच्चों के केसेस भी आते होंगे, उसको कैसे रेक्टिफिकेशंस होते हैं, उस पर कैसे सुधार के कार्य होते हैं, उनके साथ जो प्रोसेस है वो क्या होता है, क्या इनके लिए कोई ऐप्स भी आई हैं, how to reduce cases?
Ma'am, commissionerate Agra में हमारे 47 थाने हैं टोटल, और उसमें 44 थानों पे हमारी एंटी रोमियो स्क्वाड की टीम है। इसके अलावा सभी थानों पे हमारी महिला हेल्प डेस्क हैं। महिला हेल्प डेस्क क्यों बनाई गई? वो इसीलिए क्योंकि एक महिला अपनी बातें किसी महिला से शेयर करने में ज़्यादा कंफर्टेबल होती है।
बिल्कुल।
उसको देखते हुए हमने महिला हेल्प डेस्क बनाई जो शहर से लेके देहात के हर थाने पे हैं, जहाँ पे महिलाएं आके अपनी कंप्लेन कर सकती हैं। दूसरी चीज़ कि अगर कोई माइनर है, कोई लड़का है लड़की माइनर, उसके लिए हमारे थानों में चाइल्ड वेलफेयर पुलिस ऑफिसर्स हैं जिनके थ्रू उनकी काउंसलिंग कराई जाती है। और बच्चों से अगर हमें चाहे वो a child in conflict with law और in the need for the care, दोनों ही बच्चों को हम चाइल्ड वेलफेयर पुलिस ऑफिसर के माध्यम से केटर करते हैं।
एक चीज़ सुकन्या जी ये कहेंगे, जिस प्रकार से कहीं ना कहीं ग्रामीण अंचल में देखा गया है जो महिलाएं जो मुकदमे लिखे जाते हैं एक टूल्स की तरह इस्तेमाल किया जाता है, तो आप कहीं ना कहीं महिला सशक्तिकरण को लेकर बात चल रही है, उनको आगे बढ़ाने की बात चल रही है और जो समझाने की बात चल रही है, तो कैसे उस चीज़ को देखेंगे आप?
बहुत ज़्यादा ऐसे केसेस नहीं होते जहाँ टूल की तरह यूज़ किया जाता है। I as a police officer think, जहाँ भी महिला को इशू है, महिला सामने आती है और अपनी एफआईआर या अपनी कंप्लेन दर्ज कराती है। लेकिन अगर ऐसा कोई केस आता है जहाँ पर उसे एज ए टूल यूज़ किया जा रहा है, तो हम नॉर्मली काउंसलिंग करते हैं और उन्हें समझाते हैं। हमारे यहाँ काउंसलिंग के लिए सालसा और DALSA, district legal services authority और स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के अंडर डिस्ट्रिक्ट की टीम काम करती है जो कि महिलाओं को लीगल काउंसलिंग प्रोवाइड कराती है थानों में। तो उनके माध्यम से अगर कोई महिला ऐसा लिखवाना चाहती है तो उसकी काउंसलिंग करके हम समझाते हैं कि कानून का दुरुपयोग ना किया जाए।
आ, एक सवाल मेरा और भी है सुकन्या जी आपसे ही कि जिस तरीके से भ्रमित करके, जैसे अभी हमने एक एग्जाम्पल लिया, हमने कई ऐसे फ्रॉड केसेस देखे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के माध्यम से हों, कोई एक अचानक से लिंक आ जाता है या अचानक कोई आपको इनवाइट करता है, आप वीडियो चैट पर आइए और उसके बाद अचानक से बहुत से कुछ होता है एंड उसके बाद फिरौती की डिमांड की जाती है और कई बार पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है क्योंकि तब उनके पास कोई विकल्प नहीं होता। उसके बाद जब वो कंप्लेन करते हैं तो क्या ऐसे भी केसेस हैं जहां पर उन्होंने एक सम या हैवी अमाउंट ट्रांसफ़र कर दिया है और वो वापस उनको मिल पाए?
Right ma'am. Ma'am, golden hour का एक कॉन्सेप्ट होता है मेडिकल में भी और साइबर क्राइम में भी। तो अगर आपके फ़ोन पे कोई ऐसा लिंक आता है या कोई ऐसा आईडी को आप क्लिक कर देते हैं अनजाने में, जैसे इंस्टाग्राम पे कई बार ऐसे बहुत सारे लिंक्स होते हैं जिन्हें हम सोचते हैं कि अच्छा कपड़े का लिंक है या ये बहुत अच्छा इक्विपमेंट है, इसे मैं घर में यूज़ कर सकती हूँ। अगर आप कर देते हैं तो हमारे यहाँ पे 1930 is the helpline number and national cyber crime reporting portal, ये एक पोर्टल है जिसपे अगर आप कंप्लेन कर देंगे विद इन वन आवर, और अगर एक घंटे में आप नहीं कर पा रहे सो विद इन 24 आवर्स अगर आप कॉल कर देंगे तो आपका अगर कोई भी ट्रांजैक्शन है वो वहीं पे फ्रीज हो जाता है। बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जिन पे लोग बहुत हैवी अमाउंट ट्रांसफ़र कर देते हैं तो हम वो अकाउंट फ्रीज कर देते हैं जिससे आगे पैसा नहीं बढ़ पाता। वो अकाउंट को रिलीज, पैसे को रिलीज कराने में थोड़ा टाइम लगता है बट वो पैसा आगे नहीं बढ़ता। इसके अलावा अगर आपको कोई ऐसा साइबर क्राइम, क्योंकि साइबर क्राइम में नॉर्मली अलर्टनेस और अवेयरनेस का रोल है, अगर आप किसी भी ऐसी लिंक को देखते हैं तो सबसे पहले तो उस पर बिल्कुल क्लिक ना करें। कोई नॉर्म, अभी एक आगरा में ही केस हुआ था जहाँ पे उन्हें बैंक अकाउंट खोलना नहीं पता था महिला को, और उसने उस अकाउंट की जानकारी के लिए गूगल पे सर्च किया and the first link she clicked. Normally अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो पहला जो भी लिंक होगा वो साइबर फ्रॉडस्टर का ही होगा। तो इस बात के लिए भी अवेयर रहें कि किसी भी ऐसी लिंक पर आप कॉल वो लिंक पे प्रेस ना करें।
ये बेहद अहम जानकारी आपने साझा की कि गूगल पर जो पहला लिंक होगा उसे क्लिक करने से बचना है।
यस, फॉर श्योर।
uh, क्योंकि uh, बहुत अच्छी जानकारी आप दे रही हैं। तो इंडिया न्यूज़ का मंच है और आप दोनों हैं, पूनम जी, सुकन्या जी, लगातार आप हमसे बात कर रही हैं, तो इस मंच के थ्रू कोई ऐसा मैसेज, क्योंकि कहा जाता है prevention is always better than cure, एक ऐसा मैसेज जो आप चाहती हैं कि सबके पास पहुंचे ताकि फ्यूचर में कोई भी अनहोनी होने से बच जाए। अ, सबसे पहले मैं आपसे बोलूँगी पूनम जी कि कोई एक मैसेज जो आप चाहती हैं कि आप शेयर करें सभी को।
देखिए, सबसे पहले तो यही जैसे सुकन्या बता रही थी कि अलर्टनेस और अवेयरनेस सबसे इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा यदि कोई ऐसी स्थिति है कि हम किसी मुसीबत में फंस गए हैं तो हमारे कई ऐप्स हैं ऐसे, जैसे मैं 112 की बात करूं तो 112 का ऐप भी है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे ऐप्स हैं जैसे कुछ बच्चियों ने यूज़ किए हैं और बताया कि जैसे बी सेफ या स्मार्ट 24/7 या माई सेफ्टी पिन, ऐसे कुछ ऐप्स और भी प्राइवेट ऐप्स आए हैं, इनकी जानकारी कर सकते हैं। तो यदि किसी ऐसी परिस्थिति में फंस गए हैं तो आप वहाँ से, क्योंकि एंड्रॉयड और फ़ोन्स आजकल सभी के पास सुलभ होते हैं। और सबसे पहले तो मैं यही कहूँगी कि 112 ही आपका सबसे विश्वस्त ऐप है, जिसको आप 112 इंडिया भी हमारा E R N S S S ने लॉन्च किया हुआ है, उसको यूज़ कर सकते हैं। दूसरी चीज़, किसी भी अजनबी से आप कहीं बाहर हैं तो बात ना करें। यदि कोई ऑटो वगैरह आप रात के टाइम आपको किसी स्थिति में अकेले आप हैं तो आप ये ध्यान रखिए कि कम से कम मोबाइल पे किसी परिजन से बात करने का आप दिखा सकते हैं कि आप बात कर रहे हैं और अपना जो ऑटो का नंबर है वो शेयर कर सकते हैं। इस तरीके से थोड़े से जागरूक रहकर हम लोग अपने को सेफ फील कर सकते हैं। दूसरा, यदि हमारे साथ कोई बात हो गई है तो उसे छुपाए नहीं, किसी भी दशा में परिजनों से कोई भी बात ना छुपाएं। एक प्लेटफॉर्म के थ्रू जो है अब जो है काफ़ी चाइल्ड फ्रेंडली भी हो गई है पुलिस भी, और परिजन भी इतने समझदार हो गए हैं, तो जो भी बात हो, आप कोई बात हो भी गई उसको शेयर करें, उससे ही आपको उसका एक अच्छा तरीका मिल सकता है।
तो बिल्कुल शेयरिंग is caring. और सुकन्या जी से भी मैं यही सवाल लूंगी कि एक सोशल मैसेज जो चाहती हैं आप सबके बीच में वो साझा हो सके, ताकि कई जो फ्रॉड्स आ गए हैं अलग-अलग तरीके से, उससे कहीं ना कहीं एक बचाव महसूस हो सके लोगों को।
जैसे कि पूनम मैम ने बताया और आपने भी बताया, prevention is always better than cure. We as a police officer can prevent only, the cure has to come from the society.
Exactly.
Society को एक साथ मिलके on every platform we should need the aware, we should need to raise the awareness कि हमें हर चीज़ को यूज़ करने से पहले डाउट क्रिएट करना है कि हम ये चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो क्यों यूज़ कर रहे हैं। अगर कोई अजनबी आपसे बात कर रहा है तो क्यों कर रहा है। नॉर्मली ये कहा जाता है educate a women empower the nation. तो वही चीज़ है कि आप चीज़ों के बारे में जानकारी रखें, अपने आसपास के माहौल के बारे में जानकारी रखें, इससे आप क्राइम से बच सकते हैं।
Thank you so much for sharing so beautiful concepts. और मुझे उम्मीद है कि uh, कई लोग इससे कहीं ना कहीं अवेयर ज़रूर होंगे। Thank you so much Poonam Sirohi ji and Sukanya Sharma ji, uh, बहुत सारी चीज़ें आपने साझा की। Thanks a lot.
हमारा एक क्वेश्चन है, सुकन्या जी बैठी हुई हैं और मेरे थाने में भी रही है।
जी
हम जैसे किसान आदमी आ जाते हैं, कोई बात नहीं, कम एजुकेशन है, वकील तरीके लोग आ जाते हैं। अभी परसों मेरे छोटे भाई के साथ एक घटना हुई। आगरा दवा लेने के लिए आ रहा था, एक बंदा साथ में चला, अचानक मोटरसाइकिल रुकी कि ऐसे मोटरसाइकिल नहीं चलाते हैं कि आप कौन हो, कि मैं पुलिस का आदमी हूँ। मोटरसाइकिल रोक ली, चप्पल पहन के चला रहा है। माने कि भाई मेरे पास चप्पल है तो मैं पहन रहा हूं, चल तेरे पास क्या है। अगर ऐसी स्थिति में हम लोग कोई गलत काम उठा जाएं, हमें दिख रहा है ये बंदा चोर है या बदमाश है, हम उस पर आक्रमित हो जाएं, तो कल के लिए कोई बात होती है तो उसमें क्या होगा। यही जो अभी मेरे एक रिश्तेदार के साथ हुआ, वो फिल्म बना के डाल दी कि वकील साहब बिल्कुल घबरा गए और साढ़े पाँच हजार रुपये उन्होंने अपने अकाउंट से पे कर दिए। दूसरी बार फिर कॉल आती है कि अभी बाकी पैसे नहीं आए, अभी तेरे को बताती हूँ। इतनी बुरी फिल्म थी वो कि वकील साहब को खुद पसीना आ गया, ये पोजीशन लगी, अटैक है। ऐसी स्थिति में कोई हम जैसा आदमी या बदतमीजी बात करे या उसे गाली दे या वो करे तो कहीं ऐसा न हो जाए धोखे में वहां पर पुलिस भी बैठी दिखती है, चार लोग बैठे हुए पुलिस के, और ये लगता है कि बिल्कुल कोई बात घटना ऐसी होगी जिससे हम पे फोन आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं सुकन्या जी, वैसे मैं आपके बारे में परिचित हूँ, आप एतमापुर में रही हो, हम लोग जागृत हैं। अब पुलिस भी कहाँ कहाँ करेगी, 24 करोड़ की आबादी वाले प्रदेश में मात्र 2.5 लाख पुलिस है, लेकिन कहीं ऐसा न हो जाए, नहीं शॉर्ट में ही कह रहा हूँ, घटना बहुत बड़ी है सर, तिरसठ हजार रुपये किसान के लिए माना रखते हैं और ऐसे लूट लिए।
आपका आपका सवाल आपका सवाल समझ गई है, अब उनको जवाब
हाँ।
जवाब जवाब देने दीजिए।
देने का मौका दें आप।
जी मैम।
अ, सर, आपका पहला सवाल कि सड़क पे किसी पुलिस वाले ने आपके साथ बदतमीजी की, जो भी बच्चा था उसके साथ, तो उसके लिए, अ, मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ, क्योंकि हमारे कमिश्नरेट आगरा में हम लोग अपने पुलिस ऑफिसर्स को, जूनियर पुलिस ऑफिसर को इसीलिए ट्रेनिंग दे रहे हैं कि हमें पब्लिक के साथ अपना व्यवहार ठीक करना है, because we believe in community policing and the police which is citizen centric, जिसमें कि हम लोगों के भले के लिए और उनके वेलफेयर के लिए सोचें। आपका दूसरा सवाल के फ़ोन कॉल आया किसी वकील के, अ, इम्पर्सोनेट करके और उन्होंने तिरसठ हज़ार रुपया ट्रांसफ़र कर दिया, तो क्योंकि पहला आपका एक्सपीरियंस बहुत ख़राब रहा रोड पे, तो दूसरी जब फ़ोन कॉल आई तो आप डर गए। लेकिन फ़ोन कॉल में हमेशा हमें सतर्क रखना है कि कोई भी पुलिस वाला कभी फ़ोन करके डरा कर आपको पैसे नहीं मांगता। अगर वो मांग रहा है इसका मतलब वो पुलिस वाला नहीं है। पुलिस कभी भी पैसा नहीं मांगती। अगर वो पैसा मांगती है आपसे फ़ोन करके, आप उसकी शिकायत दर्ज कराएं।
और सुकन्या जी, समय समय पर एक मैसेज भी आप लोगों की तरफ से आता जा, आता रहता है कि हम इस तरीके से पैसे नहीं लेते हैं, हम इस तरीके से नहीं, कुछ प्रोटोकॉल्स भी मेरे ख्याल से जारी होते रहते हैं।
पैसे के लिए पुलिस का कोई प्लेटफॉर्म नहीं है कि पुलिस आपसे क्यों पैसा मांगेगी, और आपका जो काम है वो आप ऑफिसेज में आते हैं, वो सब कागजी कार्रवाई है, कागज़ के माध्यम से ही होती है। प्रोटोकॉल और सोशल मीडिया के माध्यम से जो भी एडवाइजरीज हैं वो हम टाइम टू टाइम इशू करते रहते हैं, जिससे कि आप कभी किसी।